हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल STUDY ROOF EDUCATION में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती के लिए बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, अमूर्त वैज्ञानिक चिंतन के लिए क्षमता का विकास निम्नलिखित अवस्थाओं में से किसकी एक विशेषता है? ऑप्शन ए है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ऑप्शन बी है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ऑप्शन सी है संवेदी गतिक अवस्था और ऑप्शन डी है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा ऑप्शन औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। अमूर्त वैज्ञानिक चिंतन के लिए क्षमता का विकास औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में होता है। अगला प्रश्न है, एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है, आप यह मेरे लिए करें और मैं वह आपके लिए करूँगा। यह बच्चा कोहलबर्ग की नैतिक तर्कणा की किस अवस्था के अंतर्गत आएगा? पहला ऑप्शन है अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिमुखीकरण, दूसरा ऑप्शन है सामाजिक अनुबंधन अभिमुखीकरण, तीसरा ऑप्शन है सहायक उद्देश्य अभिमुखीकरण, चौथा ऑप्शन है दंड और आज्ञा पालन अभिमुखीकरण। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिमुखीकरण। अगला प्रश्न है, विचार न केवल भाषा को निर्धारित करते हैं बल्कि उसे आगे भी बढ़ाते हैं, यह विचार किनके द्वारा रखा गया है? पहला ऑप्शन है वाइगोत्स्की, दूसरा ऑप्शन है पावलोव, तीसरा ऑप्शन है जीन पियाजे और चौथा ऑप्शन है कोहलबर्ग। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा ऑप्शन जीन पियाजे। विचार न केवल भाषा को निर्धारित करते हैं बल्कि उसे आगे भी बढ़ाते हैं, यह जीन पियाजे का विचार है। अगला प्रश्न है, कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किए हैं। पहला ऑप्शन है संज्ञानात्मक विकास के चरण, दूसरा ऑप्शन है शारीरिक विकास के चरण, तीसरा ऑप्शन है संवेगात्मक विकास के चरण और चौथा ऑप्शन है नैतिक विकास के चरण। तो इसका सही आंसर होगा चौथा नैतिक विकास के चरण। कोहलबर्ग के द्वारा नैतिक विकास का चरण प्रस्तुत किया गया है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही मिलान वाला जोड़ा है? पहला ऑप्शन है मूर्त संक्रियात्मक बच्चा साधारण और वर्गीकरण करने में योग्य होता है। औपचारिक संक्रियात्मक बच्चा अनुकरण प्रारंभ और कल्पनात्मक खेल होते हैं। शैशव अवस्था तर्क का अनुप्रयोग और अनुमान लगाने में सक्षम। और चौथा है पूर्ण संक्रियात्मक बच्चा निगमनात्मक विचार सत सहायता। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए मूर्त संक्रियात्मक बच्चा साधारण एवं वर्गीकरण करने के योग्य होता है, यह सही मिलान है। अगला प्रश्न, लेव वाइगोत्स्की के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों का आकलन करने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि को वरीयता देंगे? पहला है मानकीकरण परीक्षण, दूसरा है तथ्यों पर आधारित प्रत्यय स्मरण के प्रश्न, तीसरा है वस्तुपरक बहुविकल्पीय प्रकार के प्रश्न और चौथा है सहयोगी प्रोजेक्ट। इसका सही आंसर होगा पहला ऑप्शन मानवीकृत परीक्षण।
लेव वाइगोत्स्की के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों के आकलन के लिए मानवीकृत परीक्षण को वरीयता दोगे। अगला प्रश्न है, जीन पियाजे के अनुसार अभिगम के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? पहला ऑप्शन है वयस्कों के व्यवहार का अवलोकन, दूसरा ऑप्शन है ईश्वरीय न्याय पर विश्वास, तीसरा है शिक्षकों और माता-पिता का पुनर्बलन और चौथा है शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण का सक्रिय खोज। तो इसका सही आंसर होगा चौथा ऑप्शन, शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण का सक्रिय खोज। यह जीन पियाजे के अनुसार अभिगम के लिए आवश्यक है। अगला प्रश्न है, कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होती है? ऑप्शन ए है पूर्व पारंपरिक अवस्था, दूसरा है पारंपरिक अवस्था, तीसरा है पश्चात पारंपरिक अवस्था और चौथा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा पहला, पूर्व पारंपरिक अवस्था। कोहलबर्ग के अनुसार पूर्व पारंपरिक अवस्था नैतिकता बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होता है। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार विकास को प्रभावित करने में निम्नलिखित कारकों में से किसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है? पहला ऑप्शन है भौतिक विश्व के साथ अनुभव, दूसरा है अनुकरण, तीसरा है पुनर्बलन और चौथा है भाषा। इसका आंसर होगा ऑप्शन एक, भौतिक विश्व के साथ अनुभव। यह पियाजे के अनुसार विकास को प्रभावित करने वाले कारकों में यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगला प्रश्न है, पूर्व संक्रियात्मक काल में आने वाली संज्ञानात्मक योग्यता है। पहला ऑप्शन है लक्ष्य उद्दिष्ट व्यवहार की योग्यता, दूसरा है दूसरों के दृष्टिकोण को समझने की योग्यता, तीसरा है अभिकल्पनात्मक निष्कर्ष चिंतन और चौथा है अमूर्त चिंतन की योग्यता। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा ऑप्शन, दूसरों के दृष्टिकोण को समझने की योग्यता को यह पूर्व संक्रियात्मक काल में आने वाली संज्ञानात्मक योग्यता है। अगला प्रश्न है, किसी बच्चे को दिया गया विशिष्ट उत्तर कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के सोपान की विषय वस्तु की किस अवस्था के अंतर्गत आएगा? पहला है सामाजिक संकुचन अनुकूलन, दूसरा है अच्छा लड़का लड़की अनुकूलन, तीसरा है कानून और व्यवस्था अनुकूलन और चौथा है दंड आज्ञाकारिता अनुकूलन। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा, अच्छी लड़का लड़की अनुकूलन। यह बच्चों को दिया गया विशिष्ट उत्तर कोहलबर्ग के नैतिक तर्क के सोपान की विषय वस्तु की अवस्था के अंतर्गत आएगा। अगला प्रश्न है, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण है। पहला है सामाजिक अन्योन्य क्रिया, दूसरा है मानसिक प्रारूपों का समायोजन, तीसरा है उद्दीपक अनुक्रिया युग्मन और चौथा है संतुलन। तो इसका सही आंसर होगा पहला ऑप्शन, सामाजिक अन्योन्य क्रिया। यह लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण है। अगला प्रश्न, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है? स्तर दो, स्तर चार, स्तर एक, स्तर तीन। तो इसका सही आंसर होगा स्तर एक, ऑप्शन तीन इसका सही है।
लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है स्तर एक। अगला प्रश्न है, प्रचलित प्रायोजनों नई जानकारी जोड़ने को किस नाम से जाना जाता है? पहला है समायोजन, दूसरा है साम्य धारण, तीसरा है आत्मसातकरण और चौथा है संगठन। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा ऑप्शन आत्मसातकरण। प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को आत्मसातकरण कहा जाता है। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? पहला ऑप्शन है भाषा, दूसरा है सामाजिक अनुभव, तीसरा है परिपक्वन और चौथा है क्रियाकलाप। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन तीन, परिपक्वन। जीन पियाजे के अनुसार परिपक्वन व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करता है।